Good morning friends, GNM third year का गायनकोलॉजी का मैं नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने जा रहा हूँ, labour pain. Labour labour pain क्या होता है? Labour pain actually हर गर्भवती महिलाओं में होता है, लेकिन कब होता है? वो गर्भवती महिलाओं के सैंतीस सप्ताह आने पर या सैंतीस सप्ताह के बाद होता है। जब गर्भवती महिलाओं के सैंतीस सप्ताह के बाद जो Labour pain होता है, वो Labour pain एक Labour pain बतलाता है कि अब आपका डिलीवरी बहुत जल्द होने वाला है, क्योंकि यह इनकी पहचान है। यदि Labour pain यदि नहीं होगा किसी भी महिला का तो डिलीवरी में बहुत लेट हो सकता है। Labour pain ही आपको डिसाइड कर देता है कि डिलीवरी अब बहुत कम टाइम के अंदर, मतलब कि 20 घंटा, 22 घंटा, 24 घंटा, 25 घंटा के अंदर आपका डिलीवरी हो जाएगा। Labour pain समय से पहले भी हो जाता है कभी-कभी, तो उसको हम लोग प्री मैच्योर Labour pain कहते हैं। जो Labour pain समय से पहले होता है उसको हम लोग प्री मैच्योर Labour pain कहते हैं। कुछ Labour pain होता है जो सैंतीस सप्ताह के बाद, मतलब चालीस सप्ताह पे होता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं इंड्यूस्ड Labour pain. और दोनों Labour pain, समय से पहले जो Labour pain होता है वो भी नुकसानदेह होता है, और समय के बाद जो Labour pain होता है वो भी नुकसान नुकसानदेह होता है। जो समय से बाद Labour pain होता है, जिसको हम इंड्यूस्ड Labour pain कहते हैं, वो ऐसी परिस्थिति में उसको सिजेरियन विधि द्वारा कराया जाता है। और देखा जाता है कि लेबर जो डिलीवरी के जो जो महिलाएं शुरुआती जिसका फर्स्ट डिलीवरी होता है, वो महिलाएं Labour pain को लेकर बहुत ज़्यादा चिंतित रहती हैं, क्योंकि वो पहले पहले इस प्रक्रिया से सफ़र करती हैं, जिसके चलते उनके अंदर बहुत ज़्यादा भय रहता है। लेकिन इसमें भय होने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये एक नेचुरल प्रक्रिया है, नेचुरल प्रोसेस है। वो हल्का दर्द पीड़ा होती है, वो अपने आप पुनः क्या होता है, वो निकल जाता है। Labour pain में लक्षण क्या होगा? Labour pain में लक्षण होता है आपको कि जैसे जैसे सैंतीस सप्ताह नज़दीक आते जाएगा तो जो बच्चा होता है वो धीरे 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 जो बेबी होता है वो नीचे की तरफ खिसकने लगता है, जिसके चलते क्या होता है कि अंदर हल्का हल्का दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। और जैसे जैसे नज़दीक आते जाएगा डिलीवरी का टाइमिंग, वैसे वैसे आपको दर्द होना चालू हो जाएगा। गर्भाशय में तेज संकुचन होगा, तेज संकुचन के चलते ही दर्द होता है, तेज संकुचन के चलते ही दर्द होता है। और जितना ही ज़्यादा दर्द होगा उतना ही ज़्यादा क्या होगा, जो गर्भाशय का जो मुंह होता है वो धीरे धीरे क्या होगा, वो खुलेगा। उसके बाद ग्रीवा में बदलाव, क्या मतलब जैसे जैसे दर्द होगा उससे ग्रीवा में बदलाव होगा, मतलब कि मुंह खुलना चालू हो जाएगा। उस टाइमिंग में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा शरीर से म्यूकस आता है, खून आता है, पानी आता है शरीर से बहुत ज़्यादा। इसका मतलब ये लक्षण बतलाता है कि अब डिलीवरी बहुत जल्द होने वाला है, बारह घंटा, दस घंटा, पाँच घंटा ऐसे।
उसके बाद महिलाओं के भावनाओं में भी उतार, महिलाओं में क्या होता है कि उसको चिड़चिड़ापन हो जाता है, वो बेचैनी महसूस होती है उसको, उसको बार बार पेशाब आने लगता है, पेट खराब होने लगता है, बार बार शौच जाने का दिल करता है उसको, महिलाओं को बार बार सोने का भी मन करता है, उसको बहुत ज़्यादा पीड़ा होती है, उसको दर्द महसूस होता है, उसके जो मांसपेशियाँ होती हैं, जोड़ों के जो मांसपेशियाँ होती हैं उसमें बहुत ज़्यादा तनाव आता है, खिंचाव आता है। जैसे जैसे पेन बढ़ते जाता है उसको मांसपेशियों में भी क्या होता है, तनाव आता जाता है, खिंचाव आ जाता है, शरीर का वजन उसको घटने लगता है। यदि महिलाओं को जो Labour pain जब शुरुआत हो गया है तो महिलाओं को बहुत ज़्यादा घबराना नहीं चाहिए, उसमें क्या थोड़ा संयम बरतना चाहिए। और उस टाइम बहुत ज़्यादा शरीर से पानी का लॉस होता है, इसलिए उसमें कभी भी शरीर को हाइड्रेटेड नहीं छोड़ना चाहिए, मतलब उसको हमेशा कुछ ना कुछ तरल चीज़ लेते रहना चाहिए, खासकर हल्का सा सुसुम हो, हल्का गर्म हो, तो वो चीज़ आपको क्या करता है, डिलीवरी में फ़ायदा करता है और उसको कंटिन्यू लेते रहना चाहिए, जिससे महिलाओं को डिलीवरी के टाइम बहुत ज़्यादा उसको राहत भी देगा और शरीर को आराम भी प्रदान करेगा। और जो ये जो दर्द होता है इसको हम लोग तीन भागों में बांटा गया है। जो डिलीवरी के समय जो दर्द होता है, जो पीड़ा होता है, उसको हम लोग तीन भागों में बांटे हैं। एक होता है लेटेंट फ़ेज़। लेटेंट फ़ेज़ इसको तीन भागों चरणों में बांटा गया। एक होता है लेटेंट फ़ेज़, मतलब कि इसमें क्या होता है, बहुत हल्का हल्का दर्द होता है, जो शुरुआती दर्द होता है हल्का हल्का होता है। उसके बाद एक्टिव रखा गया है, मतलब कि इसमें क्या होता है कि बहुत तेज दर्द होता है। लास्ट होता है ट्रांजिशन, जिसमें क्या होता है कि बच्चा शरीर से बाहर निकल जाता है। जो शुरुआती चरण होता है एक क्या होता है, शुरुआती चरण जो होता है ये लंबा होता है। शुरुआती चरण क्या होता है, ये लंबा होता है और सबसे इसमें हल्का हल्का दर्द जो होता है लंबे टाइम तक होते रहता है। और जो संकुचन की जो प्रक्रिया है लगातार क्या होती रहती है, इसमें चलते रहता है, क्योंकि जो संकुचन जो बार बार होता है, कंट्रैक्शन रिलैक्सेशन जो बार बार होते रहता है, जिसके चलते ही क्या होता है, गर्भाशय की ग्रीवा में फैलाव होता रहता है। और ये क्या होता है, ये शुरुआती पीरियड होता है। इसमें क्या होता है, इसी के चलते क्या होता है, धीरे धीरे जो गर्भाशय का जो मुंह होता है वो धीरे धीरे क्या होता है, खुलना चालू हो जाता है। उसके बाद दूसरा चरण होता है। दूसरा चरण में क्या होता है कि इसमें हल्का तेज दर्द होता है, मतलब कि जैसे जैसे मुंह खुलते जाता है उसमें क्या होता है, दर्द तेज होता है। और जैसे जैसे दर्द तेज बढ़ते जाता है वैसे वैसे गर्भाशय का मुंह जो होता है क्या होता है, पूरी तरह से खुल जाता है। और इसको बार बार क्या होता है, चेकअप करना पड़ता है, बार बार गर्भाशय को मुंह को देखना पड़ता है कि कितने फिंगर खुला है। आप लोग सुनते हो जाते हैं अस्पताल में तो बोलते हैं कितना फिंगर खुला है, तो इसमें गर्भाशय का मुंह को ही चेकअप कहता है कि एक फिंगर, दो फिंगर, तीन फिंगर। इससे क्या होता है कि जो गर्भाशय का जैसे ही मुंह जितना अच्छा से खुलेगा उतना ही बढ़िया से क्या होगा, डिलीवरी कराना आसान होगा और डिलीवरी भी आसानी प्रक्रिया से हो जाएगी, उसमें कोई प्रकार की दिक्कत नहीं होता। जो लास्ट चरण होता है उसमें क्या होता है कि बच्चा जो शरीर से बाहर निकल जाता है वो फाइनल दर्द होता है और उसके साथ उसका जो प्लेसेंटा होता है, जो उसके साथ कुछ और एक्स्ट्रा चीज़ होता है वो भी बाहर धीरे धीरे निकाला जाता है। तो उस टाइम भी पेन होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं ट्रांजिशन फ़ेज़ बोलते हैं, जिसमें परिवर्तन होता है, मतलब कि शरीर जो बच्चा जो होता है माँ से अपना अलग हो जाता है। ये आपको होता है लेबर पेन की ये प्रक्रिया है, इसको हम लोग को अच्छे से देखना चाहिए क्योंकि पेपर में आ सकता है। Thank you. Good morning friends.